Good morning students, I am Pranshu Shukla from STERLING SCHOOL BARAWAN JAUNPUR. Today I am going to teach you the science of class fifth. तो चलिए प्यारे बच्चों, पिछली वीडियो मैंने आपको सीड के बारे में बताया था। आज मैं आपको बताऊंगा कि सीड का स्ट्रक्चर किस प्रकार से होता है। तो चलिए मैं सीड का स्ट्रक्चर आपको दिखा रहा हूँ, आप अपने नोट्स में उसको ड्रॉ कर लीजिए ताकि इस वीडियो को समझने में आसानी हो। प्यारे बच्चों, इस वीडियो में इस फिगर में दिख रहा है कि figure showing germination of seed, यानी इसमें सीड का जर्मिनेशन हो रहा है बच्चों। ये है रेडिकल पार्ट। रेडिकल मतलब होता है जहां से प्लांट जो है, जिस बीज के पार्ट से एक नया प्लांट ग्रो कर रहा है। कॉटिलिडन ये पार्ट है बच्चों। कॉटिलिडन का मतलब अभी मैं आपको समझाऊंगा क्या होता है। ये है सीड कोट, ये, ये पार्ट सीड कोट है, ये रेडिकल है, ये कॉटिलिडन है। तो प्यारे बच्चों चलिए वीडियो को हम देखते हैं कि सीड का स्ट्रक्चर किस प्रकार से बनता है। Seed are covered by an outer protective covering called the seed coat. आपको मैंने बताया था सीड कोट क्या होता है। ये है सीड कोट बच्चों। तो कह रहा है कि seed are covered by an outer protective covering, कि सीड जो है वह एक बाहरी लेयर से घिरा हुआ है जो कि उसको प्रोटेक्ट कर रहा है। इस प्रोटेक्टिव लेयर को क्या कहते हैं बच्चों? सीड कोट कहते हैं। क्या कहते हैं? सीड कोट कहते हैं। ठीक है। Seed are covered by an outer protective covering called seed coat, यानी सीड जो है एक कवरिंग से ढका हुआ है, एक प्रोटेक्टिव लेयर से ढका हुआ है, जिन्हें हम सीड कोट कहते हैं। दूसरा लाइन कह रहा है its main function is to protect the seed, यानी इस सीड कोट का काम क्या है कि सीड को प्रोटेक्शन देना। इनसाइड द सीड, सीड के अंदर is the seed leaves also. Seed के अंदर बच्चों सीड लीव्स होता है, जिन्हें हम कॉटिलिडन के नाम से जानते हैं। Inside the seed is the seed leaves also called cotyledon, यानी सीड के अंदर जो बीज पत्र पाया जाता है उन्हें बीज पत्र यानी कॉटिलिडन कहते हैं। Cotyledon store food for the baby plant. ये कॉटिलिडन बेबी प्लांट को एक फूड रिजर्वायर की तरह या फूड स्टोरेज की तरह आप कह सकते हो काम करता है, जो कि एम्ब्रियो को यानी बढ़ते हुए प्लांट को ग्रो कराने में हेल्प करता है। Inside the cotyledon lies the baby plant यानी एम्ब्रियो, यानी इसी कॉटिलिडन में बेबी प्लांट उगना स्टार्ट करता है। This baby plant has a tiny shoot. इस बेबी प्लांट में एक छोटा सा शूट होता है। शूट यानी टहनी, एक छोटा सा शूट होता है जिन्हें हम प्लूमिल यानी आप कह सकते हो टहनी या फिर कह सकते हो कल्ला, जहां से एम्ब्रियो एक नए प्रकार के प्लांट को ग्रो कराने में मदद करता है।
एंड टाइनी रूट, और वहीं पर छोटा सा रूट भी होता है जिन्हें हम रेडिकल कहते हैं। ये है बेटा रेडिकल वाला पार्ट, ये है सूट यानी इसको आप कह सकते हो प्लूमिल, यानी ये पार्ट प्लूमिल है और ये पार्ट रेडिकल है। इस, इसमें आप देख लीजिए ये पार्ट बेटा प्लूमिल आप कह सकते हो और इस पार्ट को आप रेडिकल कह ही चुके हो। तो बच्चों इस मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए जर्मिनेशन ऑफ सीड, यानी दूसरे वीडियो में आपको बताऊंगा कि सीड में जर्मिनेशन किस प्रकार से होता है। तब तक के लिए आप घर पे रहिए और स्वस्थ रहिए।